उजास, प्रवेशिका, भाग तीन। उजास, ये एक प्रवेशिका पुस्तक है, जिसका निर्माण राष्ट्रीय साक्षरता केंद्र प्रकोष्ठ सीएनसीएल राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद NCERT द्वारा किया गया है और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सीआईईटी द्वारा किया गया है। ये प्रवेशिका पुस्तक पंद्रह वर्ष या उससे अधिक आयु के असाक्षर लोगों को साक्षर करने के लिए बनाई गई है। इसमें बुनियादी साक्षरता, भाषा, संख्या ज्ञान और महत्वपूर्ण जीवन कौशल, क्रिटिकल लाइफ स्किल्स विषयों को सम्मिलित किया गया है। और इसका ध्वनि रूपांतरण केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान सीआईईटी द्वारा किया गया है। उजास, प्रवेशिका, भाग तीन, अध्याय नौ। समय समय की बात। पृष्ठ संख्या 208 बातचीत के लिए। एक, आप समय के बारे में कुछ बताइए। सुख का समय या दुख का समय। दो, कोरोना के समय क्या आपने किसी की मदद की? तीन, कोरोना के समय आई परेशानियों से आपने क्या सीखा? चार, मास्क लगाना क्यों ज़रूरी है? चर्चा कीजिए। और पाँच, हैंड सैनिटाइजर के इस्तेमाल का क्या महत्व है? चर्चा कीजिए। इस पृष्ठ पर एक चित्र बना है। इस चित्र में कुछ व्यक्ति खड़े हुए हैं, कुछ बच्चे भी खड़े हैं और कुछ अपने माता-पिता के साथ आ जा रहे हैं। एक बस में लोग पंक्ति में चढ़ रहे हैं। कुछ बच्चे अपने कंधे पर बैग लटकाकर खड़े हैं। कुछ बच्चे झूला झूल रहे हैं। एक माँ अपने बच्चे को बच्चा गाड़ी में ले जा रही है। ये चित्र कोरोना से पहले का है। पृष्ठ संख्या 209 ये चित्र कोरोना के बाद का है। इस पृष्ठ पर भी एक चित्र है। इस चित्र में कुछ लोग अपने मुँह पर मास्क लगाकर आ जा रहे हैं। कुछ बस में चढ़ रहे हैं। एक व्यक्ति सड़क पर झाड़ू लगा रहा है। एक सिक्योरिटी गार्ड एक व्यक्ति को थर्मोमीटर से उसका टेम्परेचर चेक कर रहा है।
एक सिक्योरिटी गार्ड एक व्यक्ति को थर्मोमीटर से उसका टेम्परेचर चेक कर रहा है। पृष्ठ संख्या 210 अध्याय नौ। samay-samay ki baat. इस पृष्ठ पर लिखा है, हम सीखेंगे। do ankiya sankhyaon ka gunan, समय की maap, घंटा, मिनट, सेकंड, समय का महत्व और समय की maap का उपयोग करना, 12 और 24 घंटे वाली घड़ी। नीचे दिए गए शब्दों को पढ़िए। इस पृष्ठ पर एक तालिका है। इस तालिका के चार भाग हैं। तालिका के प्रत्येक भाग में चार-चार शब्द लिखे हैं। आइए अब तालिका को पढ़ते हैं। तालिका की पहली पंक्ति, समय, दिन, काल, जमाना। तालिका की दूसरी पंक्ति, युग, घड़ी, सप्ताह, साल। तालिका की तीसरी पंक्ति, महीना, दिन, रात, कैलेंडर। तालिका की चौथी पंक्ति, सुबह, शाम, दोपहर, वक्त। शिक्षक निर्देश, समय से जुड़े शब्दों के बारे में बातचीत करें। इनसे जुड़ी कुछ कहावतें या मुहावरे खोजने का प्रयास करें। पृष्ठ संख्या 211। मिलकर पढ़िए और बातचीत कीजिए। hanji naji. बात तब की है जब हाजी और नाजी दोनों बेरोजगार थे। दोनों सुबह से शाम तक नौकरी की तलाश में भटकते रहते थे। नौबत ऐसी आ गई कि बस दो वक्त की रोटी मिल जाए तो वो कुछ भी करने को तैयार थे। उन्हीं दिनों शहर में एक सर्कस आया। सर्कस वालों ने स्थानीय अखबार में विज्ञापन छपवाया कि उन्हें कुछ दिनों के लिए कुछ आदमियों की जरूरत है। इच्छुक व्यक्ति सुबह दस बजे होटल मानसरोवर में संपर्क करें। साढ़े दस बजते बजते नाजी पहुँच गए। सर्कस वालों ने कहा, देखो भाई, बात यह है कि हमारा बंदर बीमार पड़ गया है। इस पृष्ठ पर एक चित्र है। इस चित्र में एक पिंजरे के अंदर शेर और बंदर का मुखौटा लगाकर दो व्यक्ति बैठे हैं। पृष्ठ संख्या 212। उसकी जगह तुम्हें बंदर की खाल पहनकर थोड़ी देर के लिए बंदर बनना पड़ेगा। एक दिन के साठ रुपए मिलेंगे। नाजी ने पूछा, बंदर बनकर मुझे उछल कूद करनी होगी?
सर्कस वालों ने कहा, हाँ, लेकिन शेर के पिंजरे में घुसकर। घबराओ नहीं, शेर तुम्हें कुछ नहीं करेगा। नाजी को डर तो बहुत लगा। नाजी को डर तो बहुत लगा, लेकिन काम की सख्त ज़रूरत थी, इसलिए राज़ी हो गए। अगले दिन बंदर की खाल पहनकर नाजी उछल कूद करते हुए पहुँचे। दर्शक उन्हें देखकर बहुत खुश हुए और तालियाँ बजाने लगे। लेकिन जब शेर के पिंजरे में घुसने की बारी आई तो नाजी के हाथ पैर जाम हो गए। उनसे एक कदम भी आगे नहीं बढ़ाया गया। बड़ी मुश्किल से तीन आदमियों ने मिलकर उन्हें शेर के पिंजरे में धकेला। शेर को सामने देखकर नाजी की घिग्गी बन गई। वो कोने से चिपक गए और थर-थर कांपने लगे। सूसू निकल गया। धीरे धीरे चलते हुए शेर उनके सामने तक आया। उसने अपना मुँह नाजी के मुँह से सटाया और बोला, घबरा मत, मैं हाजी हूँ। तू साढ़े दस पर पहुँचा, मैं तो पौने दस बजे ही पहुँच गया था। उस वक्त शेर की पोस्ट खाली थी। है? लेखक स्वयं प्रकाश, स्रोत साइकिल, बच्चों का दुपहिया, पृष्ठ संख्या 213 मिलकर पढ़िए और बातचीत कीजिए। मिलकर पढ़िए और बातचीत कीजिए। प्रश्न एक, अब सर्कस का पहले जैसा चलन नहीं रहा, इसके क्या कारण हो सकते हैं? प्रश्न दो, ऐसे और कौन-कौन से खेल तमाशे हैं जिनका कुछ समय पहले तक काफ़ी चलन था, पर अब नहीं है, ऐसा क्यों है? प्रश्न तीन, बेरोजगारी के चलते hanji और naji को सर्कस में काम करना पड़ा। आज के समय में बेरोजगार के अवसर बढ़े हैं या घटे हैं, कैसे? प्रश्न चार, आज के समय में भी कुछ लोग स्त्रियों का घर से बाहर जाकर नौकरी करना पसंद नहीं करते हैं। आपकी इस बारे में क्या राय है और क्यों? प्रश्न पाँच, अक्सर लोगों को ऐसे कामों में जीवन खपाना पड़ता है जो वो नहीं करना चाहते। ऐसा क्यों है और क्या इस बात का कोई समाधान हो सकता है? मेरा मनपसंद कार्य। यहाँ पर एक आयताकार नुमा रिक्त स्थान बना है। पृष्ठ संख्या 214। इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है।
चित्र में बाईं तरफ़ सबसे ऊपर एक सूरज का चित्र है और साथ ही एक पेड़ है जिस पर एक पक्षी बैठा है। यहाँ पर एक घर भी दिया गया है। घर के बाहर एक महिला अपने नन्हे से बालक को अपनी गोद में उठाकर प्यार कर रही है। पास ही उसकी लड़की पुस्तक पढ़ रही है। यहाँ पर एक कविता दी गई है। कविता का शीर्षक है, ठीक समय पर। एक नियम से रोज सवेरे सूर्य निकल आता है। एक नियम से घटता बढ़ता चंदा मुस्काता है। एक नियम से तारे धुंधले पड़कर फिर खिल जाते हैं। एक नियम से नदियाँ नाले सागर में मिल जाते हैं। पृष्ठ संख्या 215 इस पृष्ठ पर एक चित्र दिया गया है। यहाँ पर तीन घर दिए गए हैं। पास ही एक महिला अनाज बो रही है। दूसरी महिला कुछ फटक रही है। पास ही हाथ वाली चक्की है और उसके पास एक बर्तन रखा है। यहाँ पर एक मोर का चित्र भी है और कुछ फूल पत्तियाँ दर्शाई गई हैं। इसी कविता का दूसरा भाग इस पृष्ठ पर है। आइए कविता पढ़ते हैं। एक नियम से तुम भी अपने सारे काम संभालो, सोकर उठो, नहाओ धो, बैठो खाना खा लो। ठीक समय पर पढ़ने जाओ, ठीक समय पर खेलो, तो तुम सब कुछ कर सकते हो, जो चाहो वो ले लो। निरंकार देव सेवक। पृष्ठ संख्या 216 प्रश्न एक। समय शब्द का इस्तेमाल करते हुए एक वाक्य बनाया गया है। नीचे दिए गए शब्दों को इस्तेमाल करते हुए वाक्य बनाकर लिखिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में लिखा है समय और उसके सामने दूसरे भाग में लिखा है, जो समय की कद्र नहीं करता, समय उसकी कद्र नहीं करता। अब यहाँ पर कुछ और शब्द भी दिए गए हैं। इन शब्दों का इस्तेमाल करते हुए आपको इनके आगे दिए गए रिक्त स्थानों में वाक्य बनाकर लिखने हैं। ये शब्द हैं जमाना, काल, युग और दिन।
प्रश्न दो, इस गीत में समय पर काम करने पर बल दिया गया है। एक नियम से तुम भी अपने सारे काम संभालो, सोकर उठो, नहाओ धो, बैठो, खाना खा लो। आप कौन से काम समय पर कर पाते हैं और कौन से नहीं, कारण भी बताइए। यहाँ पर तीन रिक्त स्थान दिए गए हैं। यहाँ पर आपने अपने काम जो आप समय पर कर पाते हैं और जो नहीं कर पाते वो लिखने हैं। पृष्ठ संख्या 217। प्रश्न तीन, कोई एक काम जो आप दिए गए समय में करेंगे या करना चाहेंगे। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका के दो भाग हैं। पहले भाग में कुछ शब्द दिए गए हैं। उनके आगे दिए गए खाली स्थानों को आपको भरना है। ये शब्द हैं आज, कल, इस सप्ताह, इस महीने और इस साल। मेरे शब्द। यहाँ पर एक चौकोर बॉक्स है जो रिक्त है। इस बॉक्स को आपने अपने शब्दों से स्वयं भरना है। पृष्ठ संख्या 218। हमारी बातों में समय कब, कहाँ, कैसे आता है, पढ़िए। समय का फेर। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। समय खराब चल रहा है। समय समय की बात है। बीता समय वापस नहीं आता। काल करे सो आज कर। इस तरह के कुछ और वाक्य बताइए जिनमें समय का जिक्र हो। आओ गिने अपने हाथों की अंगुलियाँ। यहाँ पर दो हाथ दिए गए हैं और उनके नीचे लिखा है, दो हाथों में कुल उंगलियाँ, दो गुणा पाँच बराबर दस। पृष्ठ संख्या 219। बारह हाथों में कितनी अंगुलियाँ? यहाँ पर छह खानों में दो हाथों के जोड़े दिए गए हैं और उसके नीचे लिखा है बारह बार पाँच यानी बारह गुणा पाँच या बारह गुणा पाँच रिक्त स्थान।
पृष्ठ संख्या 220। आइए घड़ी से समय देखना सीखें। आम तौर पर घड़ी के डायल पर 12 अंक होते हैं। हर दो अंकों के बीच चार छोटी-छोटी लाइनें होती हैं। यहाँ पर एक घड़ी का चित्र है, जिसमें एक से लेकर 12 तक के अंक दर्शाए गए हैं। इस घड़ी में मिनट, घंटे और सेकंड की सुइयाँ नहीं हैं। पूरे डायल पर कुल कितनी लाइनें हैं? गिनकर लाइनें लिखिए। रिक्त स्थान, लाइनें। घड़ी के डायल पर दो या तीन तरह की सुइयाँ घूमती हैं। यहाँ पर एक घड़ी और उसके साथ तीन सुइयाँ दी गई हैं, जो घंटे, मिनट और सेकंड की हैं और उसके नीचे लिखा है तीन सुइयों वाली घड़ी। इसके बगल में एक और चित्र है। इसमें एक घड़ी दर्शाई गई है और साथ ही घंटे और मिनट की सुई दी गई है और उसके नीचे लिखा है दो सुइयों वाली घड़ी। पृष्ठ संख्या 221। सबसे मोटी और छोटी सुई घंटे की सुई है। ये घंटे बताती है। घंटे की सुई एक अंक से दूसरे अंक पर एक घंटे में पहुँचती है। ये 12 घंटे में पूरे डायल का एक चक्कर लगाती है। 24 घंटे या एक दिन में ये पूरे डायल के कितने चक्कर लगाती है? रिक्त स्थान। उससे पतली और लंबी सुई मिनट की है। ये मिनट बताती है। मिनट की सुई एक अंक से दूसरे अंक पर पाँच मिनट में पहुँचती है। ये साठ मिनट में पूरे डायल का एक चक्कर लगाती है। सबसे पतली और लंबी सुई सेकंड की है। ये सबसे तेज चलती है। ये सेकंड बताती है। यहाँ पर दो घड़ियों के चित्र हैं। इन घड़ियों में अलग-अलग समय दर्शाया गया है। बाईं तरफ़ की घड़ी के नीचे लिखा है, घड़ी में दो बजे हैं। इस घड़ी में घंटे की सुई दो पर और मिनट की सुई बारह पर है। दूसरी घड़ी के नीचे लिखा है, घड़ी में पाँच बजे हैं। इस घड़ी में घंटे की सुई पाँच पर और मिनट की सुई बारह पर है।
साठ मिनट पूरे होने में एक घंटे का समय होता है। तीन घंटों में कितने मिनट होंगे? तीन गुणा साठ या साठ गुणा तीन। रिक्त स्थान। पृष्ठ संख्या 222। घड़ी में कितने बजे? जब मिनट की सुई 12 पर हो तो घंटे की सुई जिस भी अंक पर होगी उतने ही बजे होंगे। जैसे अगर घंटे की सुई तीन पर और मिनट की सुई 12 पर होगी तो तीन बजेंगे। इस पृष्ठ पर पाँच घड़ियाँ बनी हैं। एक बड़ी घड़ी है और चार छोटी घड़ियाँ हैं। बड़ी घड़ी में घंटे की सुई तीन पर और मिनट की सुई बारह पर है। बाकी चार घड़ियों में एक घड़ी का समय शब्दों में दिया गया है। इस घड़ी में घंटे और मिनट की सुई बारह पर है और नीचे लिखा है बारह बजे। अब आपको इसके नीचे दिए गए रिक्त स्थान में अंकों में समय लिखना है। दूसरी घड़ी में घंटे की सुई सात पर और मिनट की बारह पर है और नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे। उसके नीचे रिक्त स्थान दिया गया है। यहाँ पर आपको अंकों में समय को लिखना है। तीसरी घड़ी में घंटे की सुई तीन पर और मिनट की बारह पर है और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे। इसके नीचे के रिक्त स्थान में आपको समय को अंकों में लिखना है। चौथी घड़ी में घंटे की सुई चार पर और मिनट की बारह पर है और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे और उसके नीचे दिए गए रिक्त स्थान में आपको ये समय अंकों में लिखना है। पृष्ठ संख्या 223। इस पृष्ठ पर चार चित्र हैं। ये चित्र घड़ियों के हैं। यहाँ पर चार घड़ियाँ बनी हैं। पहली घड़ी में मिनट की सुई छह पर और घंटे की बारह पर है और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे। इसके नीचे आपने अंकों में समय लिखना है। दूसरी घड़ी में मिनट की सुई, दूसरी घड़ी में घंटे की सुई छह पर और मिनट की तीन पर है। इसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे। अब आपको नीचे रिक्त स्थान में अंकों में समय लिखना है। तीसरी सुई में घंटे की सुई, रिपीट, तीसरी घड़ी में घंटे की सुई नौ पर और मिनट की तीन पर है और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे।
और उसके नीचे के रिक्त स्थान में आपको अंकों में समय लिखना है। चौथी घड़ी में घंटे की सुई सात पर और मिनट की तीन पर है और उसके नीचे लिखा है रिक्त स्थान बजे। अब आपको इसके नीचे दिए गए रिक्त स्थान में इस समय को अंकों में लिखना है। शिक्षक निर्देश। सहभागियों को प्रेरित करें कि वो घड़ी में समय देखकर बताना सीखें। समय के मापन और घंटे, मिनट, सेकंड के आपसी संबंध को समझें। पृष्ठ संख्या 224 डिजिटल घड़ियाँ। डिजिटल घड़ियों में समय सीधा ही लिखा होता है। रेलवे स्टेशन, मोबाइल, फ़ोन आदि में डिजिटल घड़ियाँ होती हैं। बताइए, इन घड़ियों में कितना समय हुआ है? इस पृष्ठ पर छह डिजिटल घड़ियाँ दी गई हैं। पहली बड़ी घड़ी का समय है तेईस बजकर उनतालीस मिनट और दूसरी बड़ी घड़ी का समय है दस बजकर छब्बीस मिनट। बाकी चार डिजिटल घड़ियाँ इस प्रकार हैं। पहली घड़ी, समय छह बजकर चालीस मिनट, रिक्त स्थान बजे। यहाँ पर दिए गए रिक्त स्थान में आपको समय लिखना है। दूसरी डिजिटल घड़ी, समय सात बजकर पैंतालीस मिनट, रिक्त स्थान बजे। यहाँ पर रिक्त स्थान में आपको समय लिखना है। तीसरी डिजिटल घड़ी, समय बारह बजकर पैंतालीस मिनट, रिक्त स्थान बजे। यहाँ पर रिक्त स्थान में आपको ये समय भरना है। चौथी डिजिटल घड़ी, समय छह बजकर बीस मिनट, रिक्त स्थान बजे। यहाँ पर दिए गए रिक्त स्थान में आपको समय भरना है। पृष्ठ संख्या 225। आइए अब करके देखते हैं। पहले अनुमान लगाएँ और फिर घड़ी के प्रयोग से पता लगाएँ। खाना खाने में आपको कितना समय लगता है? रिक्त स्थान, मिनट। नहाने में आपको कितना समय लगता है? रिक्त स्थान, मिनट। रात में मैं रिक्त स्थान बजे सोती या सोता हूँ और सुबह रिक्त स्थान बजे जाग जाती या जाता हूँ। मैं रिक्त स्थान घंटे सोती या सोता हूँ। गाँव का स्कूल रिक्त स्थान बजे लगता है एवं रिक्त स्थान बजे बंद होता है। स्कूल रिक्त स्थान घंटे लगता है। शिक्षक निर्देश, सहभागियों को सुइयों वाली व डिजिटल घड़ी में समय देखने एवं बताने के लिए प्रोत्साहित करें।
पृष्ठ संख्या 226 किसान की सुबह। सुबह छह बजे, यहाँ घड़ी में छह बजे हैं। इस समय से किसान घास काटना शुरू करके उसके छोटे-छोटे गट्ठे बनाता। जब पाँच छोटे गट्ठे बन जाते तो उन पाँचों को बांधकर बड़ा गट्ठा बना लेता था। सात बजे, यहाँ घड़ी में सात बजे हैं। इस समय तक घास काटकर पंद्रह मिनट बाद घर पहुँच जाता था। सुबह छह बजे से लेकर सात बजे तक उसने घास के चार बड़े गट्ठे बना लिए थे। उसने घास काटकर कितने छोटे गट्ठे बना लिए हैं? रिक्त स्थान, इसे रिक्त स्थान गुणा रिक्त स्थान भी लिख सकते हैं। वो घर कितने बजे वापस पहुँचा था? रिक्त स्थान बजे सुबह। यहाँ घड़ी में सवा सात बजे हैं, जिसमें घंटे की सुई सात पर और मिनट की तीन पर दर्शाई गई है। इस समय को घड़ी में दर्शाते हैं। किसान ने घास काटना कितने बजे शुरू किया था? रिक्त स्थान बजे सुबह। किसान ने घास की कटाई कितने बजे तक की? रिक्त स्थान बजे सुबह। घास काटने में किसान को कितना समय लगा? रिक्त स्थान घंटा बराबर रिक्त स्थान समय। घास काटने और घर वापस पहुँचने में किसान को कुल समय लगा एक घंटा जमा पंद्रह मिनट बराबर रिक्त स्थान मिनट। शिक्षक निर्देश, दैनिक जीवन में कामों में लगने वाले समय के कई उदाहरणों को लेकर चर्चा कीजिए। पृष्ठ संख्या 227 मेरे शब्द। यहाँ पर एक बहुत बड़ा खाली बॉक्स है।